कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीनेशन अभियान का दूसरा चरण आज से शुरू हो गया है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी वैक्सीन की पहली डोज ली है। पीएम मोदी सुबह सुबह दिल्ली एम्स पहुंचे और वैक्सीन की पहली खुराक ली। साथ ही उन्होंने देशवासियों से वैक्सीन लगवाने की अपील भी की है। आपको बता दें कि वे सोमवार सुबह असम का गमछा गले में डालकर दिल्ली एम्स पहुंचे। बता दें कि यहां पुडुचेरी की सिस्टर पी निवेदा ने मोदी को टीका लगाया है। सिस्टर पी निवेदा ने बाद में मीडिया को बताया कि प्रधानमंत्री ने टीका लगवाने के बाद कहा कि लगा भी दिया और पता भी नहीं चला। वहीं प्रधानमंत्री ने वैक्सीन लगवाने के वक्त की मुस्कुराती हुई फोटो सोशल मीडिया पर शेयर की है। बताया जा रहा है कि उन्होंने वैक्सीन को लेकर आम लोगों के मन की शंकाएं दूर करने की कोशिश की है। साथ ही विपक्ष के उन नेताओं को भी संदेश दिया है जिन्होंने वैक्सीनेशन की मंजूरी के प्रोसेस और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी सवाल उठाए थे। मोदी ने सोशल मीडिया पर फोटो शेयर करते हुए लिखा है कि कोरोना के खिलाफ वैश्विक लड़ाई को मजबूत करने में हमारे डॉक्टर और वैज्ञानिकों ने जिस तेजी से काम किया है वह असाधारण है। मैं सभी योग्य लोगों से अपील करता हूं कि वे वैक्सीन लगवाएं। हमें साथ मिलकर देश को कोरोना मुक्त बनाना है। यहाँ आपको ये भी बताते चले कि मोदी ने एम्स तक पहुंचने के लिए कोई रूट तय नहीं किया और सुबह का वक्त चुना ताकि उनके काफिले की वजह से आम लोगों को परेशानी ना हो। वहीं मोदी के वैक्सीन लगवाने के शेड्यूल की जानकारी भी पहले से नहीं दी गई, बल्कि प्रधानमंत्री ने अचानक एम्स पहुंचकर लोगों को चौंका दिया। बता दें कि देश में कोरोना वैक्सीनेशन के दूसरे फेज में 60 साल से ज्यादा और 45 साल से 60 साल तक के वे लोग जिन्हें गंभीर बीमारियां हैं, उनको शामिल किया गया है। जिनकी उम्र 1 जनवरी 2022 को 60 साल होगी, वे भी इस बार टीका लगवा सकते हैं। वैक्सीनेशन दोपहर 3 बजे तक चलेगा। इसके लिए कोविन 2.0 पोर्टल के साथ ही आरोग्य सेतु ऐप पर सुबह 9 बजे से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गए हैं। जिन लोगों की उम्र 60 साल या ज्यादा है, उन्हें रजिस्ट्रेशन और वैक्सीनेशन के वक्त आईडी कार्ड साथ रखना होगा। 45 से 60 साल के जिन लोगों को गंभीर बीमारी है, उन्हें मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाना होगा। सरकार ने इसके लिए डिक्लेरेशन फॉर्मेट के साथ इस क्राइटेरिया में आने वाले 20 बीमारियों की लिस्ट भी जारी की है। इस फॉर्म को डॉक्टर से सर्टिफाई करवाना होगा। गौरतलब है कि कोरोना वैक्सीनेशन का पहला फेज शुरू होने के बाद विपक्ष के कुछ लोगों ने वैक्सीन पर सवाल उठाते हुए कहा था कि प्रधानमंत्री को सबसे पहले खुद वैक्सीन लगवानी चाहिए थी। विपक्ष का कहना था कि भारत बायोटेक की कोवैक्सीन के फेज थ्री के ट्रायल के रिजल्ट आने से पहले ही इमरजेंसी इस्तेमाल का अप्रूवल दे दिया गया, ये गलत है। विपक्ष ने कहा था कि अगर वैक्सीन इतनी ही भरोसेमंद है तो सरकार से जुड़े लोग इसका डोज क्यों नहीं लगवा रहे। बताते चले कि कोविड 19 वैक्सीनेशन अभियान का दूसरा चरण 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों और अन्य बीमारियों से पीड़ित 45 साल या उससे अधिक आयु के लोगों के लिए आज से शुरू हो गया है।
टीकाकरण के लिए रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर पहले ही करवाना होगा। सरकारी वैक्सीन सेंटर पर वैक्सीनेशन का पूरा खर्च केंद्र सरकार की तरफ से उठाया जाएगा। इन सेंटर पर मुफ्त वैक्सीनेशन किया जाएगा। राज्यों में प्राइवेट अस्पतालों में बने कोविड वैक्सीन सेंटर पर वैक्सीन की अधिकतम कीमत दो सौ पचास रुपये होगी।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।